लेट इस दिसकास वाट आर सोप्स एंड डिटर्जेंट्स सबसे पहले सोप्स क्या होते हैं सोप्स आर लॉंग चीन सोडियम और प्रटाशिम सॉल्ट के लॉंग चेंड सॉल्ट होते हैं कर्बॉक्सिलिक असिट इससे कि सोडियम स्ट्यूरेट एक लॉंग चेंड सॉल्ट है का अब देख रहें ये कर्बॉक्सिलिक ग्रूप है जो सोप का स्ट्रक्चर है उसमें दो पार्ट होते हैं एक लॉंग हाइड्रोकार्बन पार्ट जो हाइड्रोफोबिक होता है मतलग वाटर को रिपेल करता है और एक और अल्सॉलीबल पार्ट या फिर जो कि ग्रीज या ऑल में जोलिबल होता है यह जो hydrophobic part है यह oil और grease में soluble होता है क्योंकि यह water में soluble नहीं होता और जो एक छोटा ionic part होता है वो hydrophilic होता है water को attract करता है और oil और grease के अंदर soluble नहीं होता एक part है hydrophobic दूसरा part है hydrophilic phobic वाला grease और oil में soluble होता है और philic वाला grease और oil में soluble नहीं होता ठीक है तो ultimately क्या होता है कि soap और detergents के अंदर अगर कोई oil droplet आ जाती है तो इस तरीके से दो पार्ट होता है एक right hand portion जो आप देख रहे है वो आइनिक पार्ट है और दूसरा वो जो आइनिक पार्ट है वो hydrophilic और दूसरे वाला जो है जो है जो आपको चेन नजर आ रही है वो hydrophobic है यह चेन दूसरे उईनिक इसंद और जोम डेख पार्ट है तो साथ मिल जाता है साथ मिलकर उसको अपने साथ एक मिसल बना लेता है और आइटीमेटली हो फॉाशा उप हो जाता है जाते हैं के अत्राट से टॉकिंग अबउट तो क्लेंजिंग एक्षिन अज़न ऊटार रम करते हैं तो वो spherical structure बना लेते हैं जिनको missiles बोलते हैं हर missile के अंदर soap molecules radially arranged होते हैं कैसे कि जो part है HC part it is towards the center ठीक है HC part मतलब वो part जो की hydrophobic होता है और जो ionic part है जो water loving वाला part है वो बाहर की तरफ होता है और जो HC part, HC मतलब जो hydrocarbon वाला part है जो की hydrophobic है वो dirt को, oil को, grease को इन सब को dissolve कर लेता है और एक emulsion बना लेता है center में, missile के center में जिसको further water से wash कर लेता है Now what are the differences between soaps and detergents? Soaps जो है sodium salts होते हैं fatty acid के Detergents जो है, वो sodium salts होते है, sulfonic acids के Soaps, soft water के अंदर clean कर पाते हैं चीजों को लेकिन hard water में नहीं कर पाते हैं और जो detergents है, वो hard और soft दोनों water में cleansing action शो करते हैं Soaps की जो cleansing action है वो detergent जितना अच्छा नहीं होता और जो detergents है वो soaps से जादा better clean करते हैं Soaps biodegradable होते हैं और pollution cause नहीं करते हैं But कुछ detergents non biodegradable होते हैं और pollution cause करते हैं So this is the end of the chapter, carbon and its compounds करते हैं